मुझे ये नया जीवन सिर्फ कुछ चर्सिंग का सरवनाश करने के लिए मिला है और उस रास्ते पे सिर्फ तुम दोनों मेरी मदद कर सकते हो तुम ही वो दो हो जो एक औरत की कमजोर बाहों को मर्द की ताकत वर बाजियों का सहारा दे सकते हो पस यही कुदरत है यही मा का वर्दान बोलो करोगे ना मीनी मदद जूट, जूट बोल रही है तू, पर कोई जूट दीक है, जूट बोल रही है तू, जूट बोल रही है, हर बार एक नया जूट बोलती है, और जब इसका जूट पगना जाता है, तो एक और जूट बोलती है, एक और मंगड़कानी सनाती है, ये, ये तो एक नागिन है, ट्रच एप Теперь मेरे यार औरत बेवफा होती है करें बेवफा पनिए अवरत कि अमचे सब द sarc के अ जिल रही थी तू के रहे यार तो हमेशा चाहता था ना क्य मैं दूर हूं मुझे दूर ले चल मेरे यार मुझे से बॉर ले चल चल यहर नाई की चान नहीं ये इस बार जूट नहीं कह रहें क्या ये तो कह रहा है शंकर मैं कह रहा हूं ये पहली बार सच कह रही है किशन आज इसकी जुबा नहीं इसका दिल बोल रहा है बहुत अत्याचार हुआ है ना तेरे साथ बहुत जुल्म हुआ है ना लेकिन एक बात कहूं ये संसार भगवान ने रचा है अगर वो एक रास्ता बंद कर देता है तो ना जाने कितने रास्ते खोल देता है अगर कुछ पल के लिए अंधेरा कर देता है तो उम्मीद की रोशन किर्णों से एक नए सवेरे का उजाला भी ले आता है उसने तुझे जो रास्ता दिया है उस रास्ते पर हम चलेंगे तुम्हारी मदद हम करेंगे तुम्हें तुम्हारी मंसिल सक हम पहुंचांगे रू नहीं बनता है कि हम इसकी मदद करें हमें इसके साथ जाना होगा किशन यह क्या पकबस कर रहा है तुम्हारी में पहचान लिया तो दूसरे को भास लिया किशन क्या बख लाए तू जो औरत की इफाज़त करता है वो सिर्फ पती आशिक नहीं होता है मर्द का एक और रुप भी होता है जिसे भाई कहता है आज से मैं तुम्हारा भाई हो रुपा तुम्हारी इफाज़त मैं करता है